अरविंद के जुवाल आज विधान सभा के अंदर केंद्र सरकार पर भड़कते हुए नजर आए जिहां दली विधान सभा के सत्र के दूसरे दिन की शुरुआत हंगामे के साथ हुई बता दें कि खुद मुख्यमंत्री अरविंद के जुवाल ने सदन में अपना पक्ष रखते हुए कहा कि कोई भी सरकार जीवन भर नहीं रहेगी कल केंद्र ने हमारी सरकार हो सकती है हम चुनियों ही सरकार की इज़त करते हैं के जुरुआल ने कहा कि ये सामानत वादी मान सकता है कि गरीब को आगे नहीं बढ़ने देना है आगे आपको बता दें कि अरविंद के जुरुआल ने कहा कि LG सहब कह रहे हैं कि देश में ही ट्रेनिंग करवालो क्यों करवालो हम किसी से कम है क्या गरीब के बच्चों को अच्छी सिक्षा नहीं दिला सकते क्या दरसल पूरा मामला ये है कि 30 टीचर दली से फिनलेंड ट्रेनिंग के लिए जाने थे लेकिन केंद्र सरकार ने इस प्रस्ताफ को ठुकरा दिया और कहा है कि यही ट्रेनिंग इंडिया में करवा ली जाए अरविंद केजरुआल ने कहा है कि यह बेहत गंभीर विशे है कि एक राज्य में चुनी हुई सरकार की चलनी चाहिए या किसी एक व्यक्ति की चलनी चाहिए मैं LG सहब से मिलने गया था आज मैं विस्तार से बताऊंगा कि क्या बात हुई बता दें कि भड़कते हुए अंदाज में अर्विंद केजरुआल ने केंदर सरकार पर खूब निशारा साधा और ये तक कहा कि कल केंदर में हमारी सरकार भी हो सकती है कुछ भी इस दुनिया में पर्मेनेंट नहीं है आज आप कि सरकार है तो कल हमारी सरकार होगी दिल्ली के सीम ने विधान सभा में कहा कि सरकारे तो बदलती रहती है हमेशा किसी एक कि सरकार नहीं हो सकती ऐसा भी हो सकता है कल को दिल्ली में हमारी सरकार न हो और ऐसा भी हो सकता है कल को छितन नहीं लेकिन आप असी ही ताज़त अमाम बड़ी अब्डेट से हमेशा जुड़े रहने के लिए देखते रही झाल झाल